दोस्तों हर रोस बहुत सारा लोगों ने फोन पे एप्लिकेशन पे जोड़ते हैं और सब को नहीं पता है किस तरह से फोन पे एप्लिकेशन पे रिचार्च किया जाता है आज की वीडियो में मैं फोन पे से रिचार्च करके प्रैक्टिकल दिखाने वाला हो तो देखे दोस्तों मैं phone पे application को open कर चीक हो open करते ही interface इस तरह से देखने को मिलेगा यहाँ पाद देखिए mobile recharge mobile recharge की उपर क्लिक कर नावा चलिए मैं mobile recharge की उपर क्लिक कर दिया उसके बाद थोड़ा उपर यहाँ पाद देखिए search number and name search by number and name की उपर मैं यहाँ पाद देखिए क्लिक कर दिया अब नीचे देखिए मेरा phone contact पे जितना सरा number save किया हूँ सबका list यहाँ पर show कर रहा है और उपर देखिए search by name मैं name type करके मैं यहाँ पर search कर सकता हूँ अगर save नहीं है तो यहाँ पर सिधे मैं number को type कर सकता हूँ तो चलिए मेरा save है तो save number type करके name type करके मैं देखिए number पर आ चुका हूँ यहाँ पर देखिए number इस तरह से यहाँ पर set हो चुका है अब नीचे middle पर देखिए यहाँ पर recharge plan जो है recharge plan यहाँ पर मैं select कर सकता हूँ अगर पता है तो direct मैं यहाँ पर ट्राइब कर सकते हो तो चलिए मैं unlimited recharge करके दिखा रहा हो और दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले देखिए मैं कौन सा use कर रहा हूँ यहाँ पर देखिए भी आई प्रिपेट तो मेरा एक्चुली यह फिलाल नहीं है मैं जीओ कर चुका हूँ तो वेस्ट बेंगल पर मैं चलिट कर चुका हूँ अगर आपका नहीं शो कर रहा है तो यह वाटमेटिक शो करता है तो चलिए आप मैं रिचर्च प्लान की उपर मैं क्लिक कर रहा हूं मैं 150 रुपया मैं रिचर्च करके आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर देखिए एक सद रूपच्यास रूपया और रिचर्च प्लान और वेलेटिटी भी यहाँ पर शो कर रहा है देखिए ओन जीवी पार देच 20 दिन के दिए तो चलिहे मैं कर दिया एक स्टाइपनापाचास रुपया पर स्ट हो चुका है और यहां पर देखिये देखिए तो इंने परट्लीक करना हो तो यहाँ पर देखिए वालेट पर यहाँ पर ग्रीन टिक दिखाई देख रहा है तो चलिए अब नीचे देखिए recharge, recharge की उपर मैं क्लिक कर दिया देखिए recharge सक्सेस्पूल हो चुका है मैं इस वीडियो पर रिचार्च करके मैं आपको प्रैक्टिकाल दिखाया वीडियो अगर अच्छा लाए तो एक लाइक जरू देना और चैनल को सब्सक्रीब करके बेल आइकन को प्रैस करना धन्यवाद